इन्फ्यूजन पंप एक ऐसा सिस्टम होता है जो मेडिसिन को सीधे पेशेंट के ब्लड स्ट्रीम में डालता है। अब नेक्स्ट है एक्सरे machine. नेक्स्ट है ड्रिप होल्डर। इस पर ड्रिप लगती है तब बोतल को टांगने के लिए काम आता है। नेक्स्ट है नेबुलाइजर machine. नेबुलाइजर machine की हेल्प से सांस लेना आसान हो जाता है। इसके अंदर दवा डाली जाती है जो बच्चों को सीधे नेबुलाइजर से मिलती है। वो इससे सांस लेता है। नेबुलाइजर से दवा इजीली पहुँच जाती है। इसका यूज़ ज़्यादातर बच्चों में किया जाता है। अब नेक्स्ट है स्ट्रेचर, जो पेशेंट को शिफ्ट करने के काम आता है। नेक्स्ट है बीएमडब्ल्यू कंटेनर। इसका यूज़ बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट के लिए किया जाता है। हर कंटेनर का अलग यूज़ होता है। ब्लू वाले कंटेनर में शार्प चीज़ें डालते हैं, जैसे निडल है, गिलास है, कांच कांच होता है। और रेड वाले में प्लास्टिक वेस्ट डाला जाता है और येलो वाले में एनाटॉमिकल वेस्ट डाला जाता है और ब्लैक वाले में पेपर वेस्ट डाला जाता है, फ़ूड वेस्ट भी। अब नेक्स्ट है आईसीयू बेड। इसका use आईसीयू में क्रिटिकल पेशेंट को केयर देने के लिए करते हैं। अब नेक्स्ट है ब्लड सैंपल वाइल। इसमें ब्लड सैंपल को कलेक्ट करते हैं टेस्ट के लिए। नेक्स्ट है कार्डियक Monitor. Monitor का यूज़ वाइटल साइन देखने के लिए करते हैं। नेक्स्ट है आईवी ड्रिप सेट। इसका use ड्रिप लगाने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है Pregnancy kit. इसका use pregnancy चेक करने के लिए करते हैं। जो फर्स्ट वाला है वो नेगेटिव है और जो सेकंड वाला है पॉजिटिव है। अब नेक्स्ट है ventilator. Ventilator का यूज़ जब पेशेंट की कंडीशन बहुत ज़्यादा क्रिटिकल होती है, उसे ब्रीदिंग लेने में प्रॉब्लम होती है, तब किया जाता है। नेक्स्ट है पीडिया ड्रिप आईवी। जब हमें पेशेंट को कोई इंजेक्शन देना होता है आईवी, तब पीडिया में हम उसे डाइल्यूट करके एन एक्स एन एस के साथ तब देते हैं। नेक्स्ट है यूरिन कंटेनर। इसमें यूरिन सैंपल जाता है यूरिन के एग्जामिनेशन के लिए। इसका use स्पुटम के टेस्ट के लिए स्पुटम का सैंपल लिया जाता है।
नेक्स्ट स्टूल कंटेनर, इसमें स्टूल के एग्जामिनेशन के लिए स्टूल का सैंपल लिया जाता है। नेक्स्ट है एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन। यह एंटीबैक्टीरियल लिक्विड होता है जिससे बैक्टीरिया के अगेंस्ट हमें सेफ्टी प्रोवाइड करता है, जिससे इन्फेक्शन लगने के चांसेस कम हो जाते हैं। नेक्स्ट एम्बू बैग का यूज पेशेंट को ब्रीथ देने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है यदि पेशेंट को सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है तब बाईपेप machine का यूज करते हैं। इसका यूज पेशेंट को चलने में उसके सपोर्ट के लिए किया जाता है। Thank you so much for watching my video and subscribe my YouTube channel Amazing Nursing Classes.